इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तबाएं पूर्व क्रिकेटर बीजेपी उमीदवाज जोग डिंडा पर हमले के बाद आज इस मामले में एक नए अपडेट आया है डिंडा को आप वाइपलास सेक्योरिची दी गई है पूर्वी मितनापूर के मौइना सीट से बीजेपी कैंडिडेट अशोग डिंडा पर कल हमला हुआ था उन्होंने हमले का आरोप टीमसी के नेताओं पर लगाया था नमस्ते मैं हूं मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ